हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने इस चैनल में। तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब हमेशा की तरह मस्त होंगे, बेस्ट होंगे। दोस्तों, आज की video में हम देखेंगे घर में अगर काफ़ी ज़्यादा चूहे हो गए हैं, इन्हें भगाने का कुछ ऐसा देसी और असरदार तरीका जिसे हम घर पर ही तैयार कर सकेंगे और हमें चूहों को मारना भी ना पड़े और चूहे फ़ौरन हमारे घर से भाग जाए। क्योंकि कई बार चूहों से हम इतना ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, हमें समझ ही नहीं आता कि हम इन्हें घर से कैसे भगाएं। मजबूर होकर कुछ लोग दवाइयाँ रख देते हैं जिसकी वजह से चूहे घर के अंदर ही मर जाते हैं और इससे हमारा काम और भी ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि पूरे घर में चूहों की स्मेल हो जाती है। तो आज इन सारी झंझटों से छुटकारा पाने के लिए एक ऐसा देसी और असरदार तरीका मैं आपको बताऊंगी जिसके बाद आपके घर से चूहे फ़ौरन भाग जाएंगे। आपको उन्हें मारना भी नहीं पड़ेगा, पकड़ना भी नहीं पड़ेगा, किसी तरह की दवा का भी इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा। सिर्फ इस रेमेडी का यूज़ करके आपके घर के सारे चूहे फ़ौरन भाग जाएंगे। तो फिर आइए video में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि इस रेमेडी को हम बनाएंगे कैसे। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत होगी हरे मटर की दाने की। थोड़े से आपको ये दाने लेने हैं और इसको हल्का सा आपको कूट लेना है। हमने यहाँ पर एक बाउल में इसे ले लिया है। अब आपको इसी के अंदर कुछ और भी चीज़ें मिलानी है। तो आपको क्या करना है, दो से तीन चम्मच के करीब आपको इसके अंदर लेना है बेसन। उसके बाद आपको इसी में डालना है देसी घी। जी हाँ दोस्तों, इस घी की वजह से चूहे इसकी ओर आकर्षित होंगे और इसे खाएंगे। इन सारे चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसका डो रेडी कर लेना है, वैसे जैसे हम रोटी के लिए डो रेडी करते हैं। आप देखेंगे घी और मटर से ही इसका बहुत ही अच्छा डो रेडी हो जाएगा। इसमें हमें बिल्कुल भी पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमने इसमें एक बूंद भी पानी नहीं डाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मिक्स करने के बाद ही ये काफ़ी अच्छे से डो फॉर्म में हो गया है। दोस्तों, आप ये video कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे पता चले मेरी video कहाँ तक पहुँची। आप देख सकते हैं इस तरह से हम इसे अच्छे से डो बना लेंगे। अब आपको क्या करना है, इसी से छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेने हैं। सारी क्वांटिटी डिपेंड करता है कि आप ये कितना बनाना चाहते हैं, उस हिसाब से कम ज़्यादा कर लें। यहाँ पर आप देख रहे हैं इसी डो से हम छोटे-छोटे बॉल्स रेडी कर लेंगे। जितनी हमें ज़रूरत होगी उतने बॉल्स बनाकर हम तैयार कर लेंगे। इसी तरह से आपको जितनी बॉल की ज़रूरत है उतने बॉल्स आप बनाकर तैयार कर लें। अब हमने ये जो हरी मटर के बॉल्स तैयार किए हैं इसे ही चूहा खाकर तो भगेगा नहीं। हमें एक छोटा सा काम और करना है। हमें क्या करना है, एक छोटा सा अलग से बाउल लेंगे और इसी के अंदर हम लेंगे खाने वाला नमक। एक से डेढ़ चम्मच के करीब हम इसके अंदर नमक डाल देंगे। साथ ही हमें डालना है एक से डेढ़ चम्मच के करीब इसमें लाल मिर्च पाउडर।
उसके बाद बाइंडिंग के लिए हम इसके अंदर डाल देंगे एक से डेढ़ चम्मच के करीब गेहूं का आटा। आप यहाँ पर बेसन भी डाल सकते हैं, दोनों में से जो भी आपके पास हो। सारी चीज़ों को हमें एक बार अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका भी हम एक डो रेडी कर लेंगे, वैसे ही जैसे हमने हरे मटर का डो रेडी किया है। आप देख सकते हैं हमने इसके अंदर बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाला है। अगर ज़्यादा पानी हो जाएगा तो ये बिल्कुल पेस्ट बन जाएगा। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आप डो रेडी कर लें। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसका डो बिल्कुल बनाकर तैयार कर लिया है। अब आपको क्या करना है, इसी डो से छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेना है। यहाँ पर आप देख रहे हैं हमने कुछ इस तरह से बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। और उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमने हरी मटर के बॉल्स बनाकर तैयार किए थे, एक बॉल लेने हथेली पे रख कर हल्का सा हम इसे इस तरह से दबा देंगे। और उसके बाद ये जो बॉल्स है नमक और लाल मिर्च पाउडर का, ये लेंगे और इसी के अंदर अच्छे से स्टफ़ करते हुए बॉल का शेप दे देंगे, वैसे ही जैसे हम आलू के पराठे के लिए स्टफ़ करते हैं। बस इसी तरीके से हरे मटर के जो बॉल्स बना है उसी के अंदर लाल मिर्च और नमक के बॉल्स को स्टफ़ करते हुए कई सारे बॉल्स बनाकर हम तैयार कर लेंगे। आपको जितनी ज़रूरत है आप उतने बॉल्स बनाकर तैयार कर लें। इन्हीं बॉल्स का हमें इस्तेमाल करना है दोस्तों चूहा को भगाने के लिए। जहाँ पर भी आपको लगता है कि आपके घर में चूहा बहुत ज़्यादा आता है, चाहे फिर वो किचन हो, स्टोर रूम हो या मेन गेट हो, वहाँ पर आप एक ये बॉल्स रख दें। हाँ, बच्चों को ध्यान में रखते हुए ये बहुत ही असरदार और देसी तरीका है दोस्तों चूहा को अपने घर से भगाने के लिए। इसे आप ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा और अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आपको video पसंद आई हो तो प्लीज़ इस video को लाइक कर दीजिएगा। मेरे चैनल पे आप अगर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you दोस्तों।